To my channel, this is Priya. I hope all are good and fine. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं crsu university से रिलेटेड एक न्यू नोटिफिकेशन जो UMC वाले बच्चों के लिए है, जिन बच्चों की UMC लगी थी, जिनके एग्ज़ाम्स हुए थे अभी B.Ed, BPEd या कोई भी कोर्सेज़ के, तो उनके रिगार्डिंग ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो देखते हैं क्या है वो नोटिफिकेशन। तो नोटिफिकेशन ये डाला है crsu university ने, उन्होंने ये बोला है कि नोटिफाइड किया है that the meeting of standing committee on unfair means cases will be held on 5 January to 8 January। ठीक है, तो जो भी UMC के बारे में जो भी मीटिंग करनी है उन्होंने, वो 5 जनवरी से 8 जनवरी तक होगी। और in the controller examination CRSU Jind for hearing unfair mean cases registered during September November 2020 examination। मतलब जिन बच्चों का UMC लगाया है उन्होंने पेपर के दौरान, तो उसकी जो सुनवाई होगी या जो वो सुनना चाहते हैं कि अनफेयर मीन्स क्यों लगे उनके, तो उन्होंने वो डेट दे दी है कि 5 से 8 जनवरी तक आपको टाइम दिया गया है। आपको वहाँ पे या तो यूनिवर्सिटी जाकर आप अपना एक जो भी एक्सक्यूज़ या जो भी आपकी प्रॉब्लम थी वो बता सकते हैं, या फिर आप मेल कर सकते हैं। ठीक है, अगर जो प्रेजेंट नहीं हो सकता यूनिवर्सिटी पे जाके, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे मेल करेगा 4 जनवरी तक। ईमेल आपको गिवन दे रखा है उन्होंने coeoffice@crsu.ac.in पे। ठीक है, तो जो concern colleges department are required to inform the students accordingly। मतलब जो कोर्सेज हैं, देखो कोर्सेज के नेम लिखे हैं ug pg offline, date दे रखी है कि किन किन बच्चों को कब कब बुलाया है। ठीक है, देखो डेट 5 जनवरी से दे रखी है, 5 से 8 है, तो 5 बजे इन बच्चों को 10 बजे बुलाया है सुबह के। फिर B.Ed M.Ed special 5 जनवरी को उनको 2 बजे बुलाया है। तो ऐसे बहुत सारे कोर्सेज़ हैं, उनके अकॉर्डिंग उनको डेट दी गई है और टाइम दिया गया है। तो आप अपना देख लीजिएगा, जिन बच्चों का UMC लगा है वो यहाँ पे अपने कोर्सेज़ को देखें अच्छे से। ठीक है, उसके बाद उन्होंने क्या दिया है, उन्होंने नेक्स्ट पेज पे आपको एक परफॉर्मा दिया है लिस्ट का, ये हम बाद में डिस्कस करते हैं। देखो इसके नीचे आप जब जाएंगे आपको यहाँ पे देखो दिख रहा है जिन जिन बच्चों की UMC लगी थी UG PG offline examination cases में, तो रोल नंबर आपको गिवन है इस साइड पे, आप अपना रोल नंबर चेक कीजिए, नेम चेक कीजिए, कोर्स चेक कीजिए जिस कोर्स में आपकी उन्होंने UMC लगाई है। उन्होंने पेपर का नेम भी आपको दिया है और नेम ऑफ एग्ज़ाम सेंटर्स दिए हैं, जहाँ जहाँ आपके पेपर हुए थे वो सब आपको यहाँ मेंशन किया गया है। ठीक है, तो आप चेकआउट कीजिएगा। उसके बाद जो ऑनलाइन सब्जेक्टिव एग्ज़ाम हुए थे, ऑनलाइन सब्जेक्टिव सब एग्ज़ाम्स का भी दे रखा है, जैसे रोल नंबर 6 सेमेस्टर का, 4th का, 2nd का, फिर नेम आपको गिवन है कौन से कोर्स में लगाई है और मैसेज सेंड भी किया था आपको किस लिए लगाई है, आपके कुछ डाउटफुल एक्टिविटी उनको लग रही थी इसलिए आपको UMC लगाई गई है, या किसी का कैमरा ऑफ हो गया था इसलिए लगाई गई है, या against due to repeated log out के बार बार आपका लॉग आउट हो रहा था, तो ये उन्होंने आपको रीज़न दिया है कि आपकी UMC किस बेस पर उन्होंने लगाई है। ठीक है, तो अपना रोल नंबर, अपना नेम और अपना जो भी सब्जेक्ट है उसको ध्यान से देखिए और यहाँ पे चेकआउट कीजिए, आपका नेम है तो ज़रूर इसमें ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, तो ये काफ़ी सारे बच्चों की लिस्ट है, B.Ed के भी होंगे इसके बीच में। तो रोल नंबर्स के अकॉर्डिंग आपको गिवन है, बहुत सारे पेजेस हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं कि आपके कौन से एग्ज़ाम में और कौन से सब्जेक्ट में उन्होंने UMC लगाई है, ठीक है। अब बात करते हैं उस फॉर्म की, वो फॉर्म क्या था। उस फॉर्म में आपको क्या करना है, जैसे कि आपको जैसे डेट दे रखी है 5 से 8 तारीख तक आपकी जो भी वो सुनना चाहते हैं कि क्यों आपने UMC लगी या क्या प्रॉब्लम हो गया था, तो उन्होंने बोला है कि unfair means cases standing committee है, स्टूडेंट्स को ये भरना है। रोल नंबर आप भरेंगे, अपना एग्जामिनेशन भरेंगे, कौन से एग्जामिनेशन था, अपना नेम, कोर्स सेमेस्टर जिस कोर्स एंड सेमेस्टर के थे, पेपर टाइटल, पेपर का नाम भरेंगे, कॉलेज का नाम भरेंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। इसको आपको कॉपी मतलब प्रिंट आउट कीजिएगा, इसको इसकी कॉपी निकाल लीजिएगा। उसके बाद स्टेटमेंट बाय स्टूडेंट, यहाँ आप लिख सकते हैं कि आपकी UMC बनी है, या आप अपना एक्सक्यूज़ दे सकते हैं कि ये प्रॉब्लम हो गया था इसलिए हमारा कैमरा नहीं चल रहा था, या जो भी आपको लगता है कि उस टाइम आपके साथ हो रहा था, ठीक है। तो वैलिड रीज़न लिखेगा ताकि उनको लगे हाँ ये वैलिड रीज़न है इसलिए बच्चे का कैमरा बंद था, या फिर उनको डाउटफुल एक्टिविटी इसलिए लग रही थी। तो वैलिड रीज़न दीजिए, आपको यहाँ पे एक चांस दिया गया है, आप अपनी बात रख सकते हैं, तो अच्छे से इसको प्रेजेंट कीजिएगा। अगर आपको लग रहा है कि मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या लिखूँ, तो आप कॉलेज से भी कंसर्न कीजिए कि मैं यहाँ पे कैसा क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि मेरी कोई गलती नहीं थी। तो यहाँ पे आप अच्छे से लिख के उनको दे सकते हैं, या तो आप यूनिवर्सिटी जाएंगे स्पेशली, जैसे उनको आपने टाइम दिया है उन्होंने 5 से 8 जनवरी सब बच्चों को, या तो आप अगर नहीं जा सकते तो मेल करेंगे 4 जनवरी तक ही इस एड्रेस पे, ठीक है। आपको एड्रेस पहले से ही गिवन है, ठीक है। तो ये UMC बच्चों के लिए नोटिफिकेशन है, तो प्लीज़ जल्दी से चेक कर लीजिएगा ताकि टाइम से पहले ही आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो उन तक पहुंच जाए और वो सॉर्ट आउट हो जाए। बाकी कुछ भी आपको प्रॉब्लम होता है तो कॉलेज से कंसर्न कीजिए, वो आपको ज़रूर बताएंगे, आपकी हेल्प करेंगे। तो this is for all today. तो अपना नंबर और रोल नंबर सब चेकआउट कीजिए, फॉर्म भरिए और एक वैलिड रीज़न दीजिए, ठीक है। तो thank you, have a good day.